Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे घटना चक्र का पार्ट 281 यानी 281। तो चलिए देखते हैं अपने अगले प्रश्न। गौर करेंगे दोस्तों, प्रश्न है उत्तर रामचरितम के तृतीय अंक का संबंध किससे है? तो ऑप्शन डी पंचवटी से। उत्तर रामचरितम के तृतीय अंक का संबंध पंचवटी से है। ठीक है, ऑप्शन डी सही उत्तर। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या। गौर करेंगे दोस्तों, उत्तर रामचरितम के तृतीय अंक का संबंध पंचवटी से है। उत्तर रामचरितम भवभूति का सबसे प्रसिद्ध नाटक है। ठीक है, किसका नाटक है? भवभूति का। इसमें कुल सात अंक हैं। कितने अंक हैं? सात अंक हैं तथा राम कथा का वर्णन किया गया है। ठीक है, राम कथा का वर्णन है और जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है उत्तर रामचरितम। ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रथम अंक की घटनाओं का स्थान अयोध्या है और जो पहले अंक की घटनाएं हैं उनका संबंध किससे है? उनका संबंधित स्थान है अयोध्या। ठीक, दूसरे अंक का स्थान है दंडकारण्य। दंडकारण्य का जन्म स्थान, जन स्थान। ठीक है, जन्म नहीं जन स्थान, ध्यान दें। द्वितीय अंक का स्थान दंडकारण्य का जन स्थान नामक प्रदेश है, जबकि तृतीय अंक का संबंध किससे है? दंडकारण्य का पंचवटी प्रदेश। ठीक है, तृतीय अंक का संबंध दंडकारण्य के पंचवटी प्रदेश से है। और चौथे और पांचवें, छठे और सातवें, चौथे, पांचवें, छठे और सातवें अंक का संबंध वाल्मीकि के आश्रम से है। किससे? वाल्मीकि के आश्रम से। ध्यान रखेंगे। देखते हैं अन्य महत्वपूर्ण तथ्य। गौर करेंगे दोस्तों अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों पर। यहाँ पर अंक दिए गए हैं, सात अंक हैं टोटल। किसमें? उत्तर रामचरितम में। किसकी रचना है उत्तर रामचरितम? भवभूति की। ठीक, तो देखते हैं प्रथम अंक, जिसके अंक का नाम है चित्र दर्शन। नाम याद रखें, चित्र दर्शन। द्वितीय अंक, द्वितीय अंक का नाम है पंचवटी प्रदेश, पंचवटी प्रदेश। फिर है तृतीय अंक, तृतीय अंक का नाम है छाया। क्या? छाया। फिर है चतुर्थ अंक, चतुर्थ अंक जिसका नाम है कौशल्या जनक मिलन, कौशल्या जनक मिलन। फिर है पंचम अंक, पंचम अंक जिसका नाम है कुमार विक्रम, कुमार विक्रम। फिर है षष्ठम अंक, षष्ठम अंक जिसका नाम है कुमार प्रत्यय विज्ञान, कुमार प्रत्यय विज्ञान। ठीक है। फिर है सप्तम अंक, सप्तम अंक जिसका नाम क्या है? सम्मेलन यानी गर्भांक, सम्मेलन यानी गर्भांक। तो नाम याद रखें, पहला अंक चित्रदर्शन, दूसरा अंक पंचवटी प्रदेश प्रवेश, पंचवटी प्रवेश है। ठीक है, ध्यान रखें। फिर है तृतीय अंक छाया, चौथा अंक कौशल्यजनक मिलन, पांचवा अंक कुमार विक्रम, छठा अंक कुमार प्रत्यभिज्ञान, सप्तम अंक सम्मेलन यानी गर्भांक। ठीक है, तो ये उत्तर रामचरितम जो कि भवभूति की रचना है उससे संबंधित सातों अंक और उनके नाम हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, गौर करें, भवभूति की रचना का नाम क्या है? तो ऑप्शन ए उत्तर रामचरितम, उत्तर रामचरितम भवभूति की रचना का नाम है। ऑप्शन ए सही उत्तर। देखें प्रश्न की व्याख्या। भवभूति द्वारा प्रणीत उत्तर रामचरितम करुण रस प्रधान नाटक है। कैसा नाटक है? करुण रस प्रधान। ठीक है, इसमें सात अंकों में रामायण के उत्तरकांड की कथा का वर्णन है। ठीक है, सात अंकों में है जिसमें रामायण के उत्तरकांड की कथा का वर्णन है, इसीलिए इसका नाम भी रखा गया उत्तर रामचरितम। ठीक है, ऐसे भी आप जोड़ सकते हैं, उत्तर रामचरितम का संबंध किससे? उत्तरकांड से। ठीक है, ध्यान रखें। फिर है महावीर चरितम, महावीर चरितम और उत्तर रामचरितम। इसमें कवि ने अपने आप को वश्यवाक और परिणय परिणत प्रज्ञ कहा है। जो कवि भवभूति हैं उन्होंने अपने ग्रंथ, अपनी रचना महावीर चरितम और उत्तर चरितम में स्वयं को क्या कहा है? वश्यवाक और परिण परिणत प्रज्ञ। ठीक है, वश्यवाक और परिणत प्रज्ञ, तो याद रखेंगे, दोनों नाम इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ध्यान दें, निम्नलिखित में से कौन सी एक रचना भवभूति की है? तो ऑप्शन ए उत्तर रामचरितम, उत्तर रामचरितम भवभूति की रचना है। अगला प्रश्न है, ध्यान दें दोस्तों, संस्कृत के किस कवि ने एको रसः करुण एव, एको रसः करुण एव कहकर करुण रस को रसराज घोषित किया है? तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है, कवि भवभूति ने। कवि भवभूति ने, जो कि संस्कृत के कवि हैं, इन्होंने एको रसः करुण एव, एको रसः करुण एव कहकर कर, करुण रस को रसराज घोषित किया है। ठीक है, ऑप्शन बी सही उत्तर। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या। गौर करेंगे दोस्तों व्याख्या पर। कवि भवभूति द्वारा विरचित उत्तर रामचरितम के तृतीय अंक में वर्णित सैतालीसवें श्लोक के माध्यम से भवभूति स्पष्ट रूप से इसे करुण रस नाटक ही मानते हैं। ठीक है, तो कवि भवभूति द्वारा रचित है उत्तर रामचरितम, जिसके तृतीय अंक में वर्णित सैतालीसवें श्लोक के माध्यम से भवभूति ने बताया है स्पष्ट रूप से कि इसे क्या बताया है, करुण रस का नाटक। ठीक है, ध्यान रखिए। इतना ही नहीं, वह करुण रस को अन्य रसों का आधारभूत भी मानते हैं। ठीक है, करुण रस को अन्य रसों का आधारभूत रस मानते हैं। उनके मतानुसार, किसके आचार, सॉरी, कवि भवभूति के अनुसार करुण रस ही रूपांतरित होकर श्रृंगार, वीर आदि रसों के रूप में परिणत है। ठीक है, यानी आधारभूत रस क्या था, करुण रस था। आगे चलकर यह रूपांतरित होकर क्या हो गया, श्रृंगार और वीर रस के रूप में परिणत हो गया। ठीक, सर्वत्र रसों की आत्मा, सर्वत्र रसों की आत्मा के रूप में करुण रस है। ठीक है, ये कह रहे हैं कि पूरी तरह से रसों की आत्मा अगर देखी जाए तो कौन है, करुण रस है। करुण रस प्रकृति है, क्या है, प्रकृति है। और श्रृंगार रस आदि विकृति है, यानी कि प्रकृति जो मेन मेन है, ठीक है, नेचर, और उससे उपजी हुई है क्या, श्रृंगार रस यानी विकृति। ठीक है, तो ध्यान रखें, इस आधार पर हम कह सकते हैं कि भवभूति ने करुण रस को रसराज घोषित किया है। सीधा सीधा प्रश्न पूछा जा सकता है कि करुण रस को रसराज किस कवि ने या संस्कृत के किस कवि ने घोषित किया है, जैसा कि प्रश्न में भी है, तो आप बताएंगे कवि भवभूति ने। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है, ध्यान दें, करुण रस को एकमात्र रस किसने माना है? ऑप्शन बी भवभूति ने। कवि भवभूति ने करुण रस को एकमात्र रस माना है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, ध्यान दें दोस्तों, करुण के रस राजत्व का प्रतिष्ठापक ग्रंथ कौन सा है? करुण रस के रस राजत्व का प्रतिष्ठापक ग्रंथ कौन सा है? तो ऑप्शन सी उत्तर रामचरितम। उत्तर रामचरितम करुण के रस राजत्व का प्रतिष्ठापक ग्रंथ है। ठीक है, ऑप्शन सी सही उत्तर। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या। गौर करेंगे दोस्तों, करुण रस राजत्व की प्रतिष्ठापना उत्तर रामचरितम ग्रंथ के द्वारा की गई है। ठीक है, करुण रस राजत्व की प्रतिष्ठापना उत्तर रामचरितम ग्रंथ के द्वारा की गई है। भवभूति ने तीन नाटक लिखे हैं। कितने? तीन नाटक लिखे हैं। सबसे पहले मालती माधवम, मालती माधवम जो कि श्रृंगार रस प्रधान नाटक है। ठीक है, श्रृंगार रस प्रधान नाटक है। फिर है महावीर चरितम, महावीर चरितम जो कि वीर रस प्रधान नाटक है, वीर रस प्रधान नाटक। फिर है उत्तर रामचरितम, उत्तर रामचरितम जो कि करुण रस प्रधान नाटक है। कैसा? करुण रस प्रधान नाटक है। ठीक है, लेकिन उनमें से उत्तर रामचरित के बारे में कहा गया है, क्या कहा गया है? उत्तरे रामचरिते भवभूतिर वशीयते। ठीक है, वशिष्यते। फिर से सुने, उत्तरे रामचरिते भवभूति भर भवभूतिर विशिष्यते। ठीक है, ध्यान रखें, उत्तर रामचरित में भवभूति कालिदास से विशिष्ट हो गए हैं। क्या कहा गया इस रचना के लिए? कि उत्तर रामचरित में भवभूति कालिदास से विशिष्ट कवि हो गए हैं। ठीक है, तो ये बात बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान दें। इनके तीनों नाटकों में, इनके यानी भवभूति जी के तीनों नाटकों में विदूषक का सर्वथा अभाव है, विदूषक का सर्वथा अभाव है, ध्यान रखेंगे। आगे देखें व्याख्या, ध्यान दें। साहित्य शास्त्र, साहित्य शास्त्र के नौ रसों में से करुण रस एक है। ठीक है, साहित्य शास्त्र के अगर नौ रसों की बात करें तो करुण रस एक है। भवभूति ने, कवि भवभूति ने उत्तर रामचरित में करुण रस को अपूर्व प्रतिष्ठा दिलाकर, ध्यान दें, उत्तर रामचरित में करुण रस को, किसको? करुण रस को अपूर्व प्रतिष्ठा दिलाकर उसे सभी रसों का मूल स्रोत बना दिया है।
ठीक है, उसे सभी रसों का मूल स्रोत बना दिया है और कहा भी गया है। ध्यान दें, एको रसः करुण एव निमित्त भेदाद भिन्न। फिर से सुने, एको रसः करुण एव निमित्त भेदाद भिन्न पृथक पृथक गिव श्रेयते विवर्तान। पृथक पृथक गिव पृथगिव श्रेयते विवर्तान। आवर्त आवर्त बुद्ध बुद्ध तरंगमय। ध्यान से सुने, आवर्त बुद्ध बुद्ध तरंग में बुद्ध बुद्ध तरंगमय अनविकारा। ठीक है, नभो यथा शाली शालिल शालिलमेव शालिलम एव ही तत्सम स्तम तत्सम स्तम। ठीक है, अर्थात अब सुने इसका अर्थ, ध्यान दें। रस तो एक ही है, रस तो एक ही है, यानी करुण रस, जो भिन्न भिन्न प्रयोजनों से पृथक पृथक, यानी जो अलग अलग प्रयोजनों से अलग अलग परिणामों यानी रसों का आश्रय लेता है। ठीक है, अलग अलग प्रयोजनों से अलग अलग परिणामों का आश्रय लेता है, जैसे वही जल, भंवर, बुलबुला और लहर जैसे अनेक रूपों को प्राप्त होकर भी रहता जल ही है। ठीक है, जैसे तुलना करते हुए बता रहे हैं कि जैसे वही जल, जैसे जल की बात हो रही है, वही जल, भंवर, बुलबुला और लहर, ये सारे क्या हैं? पानी में उठने वाली एक तरह से पानी के अंश ही मान लो। जल, भंवर, बुलबुला और लहर जैसे अनेक रूपों को प्राप्त होकर भी पानी पानी ही रहता है, यानी जल जल ही रहता है। इसी तरह से करुण रस भी है, अनेकों रूपों को, ठीक है, अपने अंदर समेटे हुए भी करुण रस एक ही है। ठीक है, बाकी सभी रस इससे उपजे हुए माने गए हैं। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, गौर करेंगे, एको रसः करुण एव किस कवि की उक्ति है? तो ऑप्शन सी भवभूति, भवभूति की उक्ति है एको रसः करुण एव। ठीक है, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन सी सही उत्तर। दोस्तों अब हम बात करेंगे अगले कवि के बारे में, यानी कवि भारवी। ठीक है, तो देखते हैं इनसे संबंधित प्रश्न, गौर करते जाएं। ठीक, प्रश्न है भारवी की माता, भारवी कवि की माता का क्या नाम था? तो ऑप्शन ए सुशीला, सुशीला कवि भारवी जी की माता का नाम था। ठीक है, ध्यान रखें, ऑप्शन ए सही उत्तर है।
गौर करेंगे दोस्तों व्याख्या पर। भारवी के माता का नाम सुशीला और पिता का नाम श्रीधर था। ठीक है, कवि भारवी जी के माता की माता का नाम सुशीला था और इनके पिताजी का नाम श्रीधर था। उनकी पत्नी का नाम रसिकवती या रसिका था। ठीक है, पत्नी का नाम क्या था? रसिकवती या रसिका। उनका वास्तविक नाम किसका? भारवी जी का। तो कवि भारवी का वास्तविक नाम दामोदर था। ठीक है, भारवी उनकी उपाधि थी। ठीक है, तो भारवी क्या है? उपाधि है, वास्तविक नाम है दामोदर। ध्यान रखेंगे दोस्तों। ठीक है, माता सुशीला, पिता श्रीधर, पत्नी रसिक वती या रसिका और वास्तविक नाम इनका है दामोदर। इतनी बातें ध्यान रखें, भारवी इनकी उपाधि है। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, निम्नलिखित में से कौन कवि अर्थ गौरव के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए भारवी। कवि भारवी अर्थ गौरव के लिए प्रसिद्ध हैं। ध्यान दें व्याख्या पर। महाकवि भारवी अर्थ गौरव यानी शैली के प्रवर्तक माने जाते हैं। ठीक है, महाकवि भारवी अर्थ गौरव यानी शैली के प्रवर्तक माने जाते हैं। भारवी के महाकाव्य, किसके? भारवी के महाकाव्य का सर्वश्रेष्ठ वैशिष्ट्य, सर्वश्रेष्ठ वैशिष्ट्य उनका अर्थ गांधीर्य है। क्या है? उनका अर्थ गांधीर्य है, जिसका तात्पर्य है अल्प शब्दों, अल्प यानी कम शब्दों में प्रभूत अर्थ का सन्निवेश करना। ठीक है, तो कम शब्दों में प्रभूत अर्थ का सन्निवेश क्या है? ये तात्पर्य है। किसका? भारवी के महाकाव्य का। ठीक है, तो ध्यान रखें, भारवी के महाकाव्य का सर्वश्रेष्ठ वैशिष्ट्य उनका अर्थ गांधीर्य है, जिसका अर्थ ये है कि अल्प शब्दों में प्रभूत अर्थ का सन्निवेश। इसलिए यह कथन युक्ति संगत है। क्या कथन है? ध्यान दें। उपमा कालिदासस्य, ठीक है, उपमा, उपमा के जनक कहे जाते हैं ना, उपमा अलंकार के या उपमा के सम, सम्राट कवि कालिदास, तो वही बात हो रही है। ध्यान दें, अब सभी कवियों का अलग-अलग बता रहे हैं जो जिसके लिए प्रसिद्ध हुए। ठीक, तो उपमा कालिदासस्य भारवे अर्थ गौरवम, भारवे अर्थ गौरवम, और जो कवि भारवी थे वह किसके लिए? अर्थ गांधीर्य के लिए प्रसिद्ध थे। ठीक, दंडिनः पद लालित्यम, और दंडी किसके लिए प्रसिद्ध थे?
पद लालित्य के लिए। माघे संति त्रयो गुणा, और माघे संति, माघ जो थे उनमें यह तीनों ही गुण मिलते थे। ठीक है, तो क्या कहा गया? तो ध्यान रखें, उपमा कालिदासस्य भारवे अर्थ गौरवम दंडिनः पंड पद लालित्यम माघे संति त्रयो गुणा। और माघ तो ऐसे कवि थे जिनमें ये तीनों की तीनों गुण मिलते थे। कौन कौन से? उपमा, अर्थ गांधीर्य और पद लालित्य, ये तीनों गुण ही माघ में मिलते थे। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखेंगे। गौर करेंगे दोस्तों, सहसा विद्धित ना क्रियाम, इस सूक्ति से युक्त रचना कौन सी है? क्या युक्ति है? तो फिर से सुने, सहसा विद्धित ना क्रियाम। ठीक है, तो इस सूक्ति से युक्त रचना है ऑप्शन बी किरातार्जुनीय, किरातार्जुनियम। ठीक है, ध्यान रखें, ऑप्शन बी सही उत्तर। देखें प्रश्न की व्याख्या, गौर करना जरा। सहसा विद्धित ना क्रियाम, सहसा विद्धित ना क्रियाम, अचानक कार्य ना करें। सहसा मीन्स अचानक, इसका क्या अर्थ है? इस पंक्ति का अर्थ है अचानक कार्य ना करें। प्रस्तुत श्लोकांश महाकवि भारवी कृत, ध्यान से सुने, ये जो प्रस्तुत लोकांश है यह महाकवि भारवी कृत किरातार्जुनियम महाकाव्य के द्वितीय सर्ग का तीसवां श्लोक है। कौन सा? तीसवां श्लोक है द्वितीय सर्ग का। कौन, किसका सर्ग है द्वितीय सर्ग? तो ध्यान रहे, कवि बाहर, महाकवि, कवि नहीं, महाकवि भारवी जी के द्वारा रचित है किरातार्जुनियम, जो कि एक महाकाव्य है। ठीक है, इसका श्लोक है ये। ठीक, ध्यान दें, यह भारवी का, यह भारवी का अति प्रिय श्लोक है, अति प्रिय श्लोक। उन्होंने अपने शयन कक्ष में, अपने शयन कक्ष में इस श्लोक को लगा रखा था, यानी कि इतना ज्यादा प्रिय श्लोक था कि इसे अपने शयन कक्ष में लगा रखा था। ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, किरातार्जुनियम के प्रत्येक सर्ग का अंतिम पद कौन सा है? ठीक है, तो ध्यान दें, ऑप्शन ए लक्ष्मी। ठीक है, किरातार्जुनियम के प्रत्येक सर्ग का अंतिम पद लक्ष्मी है। ठीक है, ऑप्शन ए सही उत्तर। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या, ध्यान देना जरा। किरातार्जुनियम महाकवि भारवी प्रणीत एक महाकाव्य है। किरातार्जुनियम महाकवि भारवी द्वारा प्रणीत एक महाकाव्य है। इसमें कुल 18 सर्ग हैं। कितने? 18 सर्ग हैं और 1040, कितने? 1040 श्लोक हैं। इसकी कथा वस्तु को, इसकी कथा वस्तु को महाभारत के वन पर्व से लिया गया है।
ठीक है, इसकी कथा वस्तु को महाभारत के वन पर्व से लिया गया है। आगे देखें व्याख्या, ध्यान दें। किरातार्जुनीयम का प्रारंभ महाराज युधिष्ठिर द्वारा भेजे गए एक गुप्तचर के आगमन से प्रारंभ होता है। ठीक है, किरातार्जुनीयम का प्रारंभ महाराज युधिष्ठिर द्वारा युधिष्ठिर द्वारा भेजे गए एक गुप्तचर के आगमन से प्रारंभ होता है, जो कि ब्रह्मचारी ब्रह्मचारी वेश धारण किए हुए हैं, जो कि ब्रह्मचारी वेश धारण किए हुए हैं। इसमें अर्जुन और किरात, अर्जुन और किरात वेशधारी शिव के बीच युद्ध का वर्णन है। ठीक है, इसमें अर्जुन और किरात वेशधारी शिव के बीच युद्ध का वर्णन है। अंततोगत्वा शिव प्रसन्न होकर अर्जुन को पाशुपतास्त्र, क्या पाशुपतास्त्र प्रदान करते हैं। तो ध्यान दें, अंततोगत्वा, ठीक है, शिव प्रसन्न होते हैं अर्जुन से और अर्जुन को पाशुपतास्त्र प्रदान करते हैं। वस्तुतः भारवी संस्कृत काव्यों में रीति शैली के जन्मदाता हैं। ठीक है, तो रीति शैली के जन्मदाता, शैली की बात हो रही है दोस्तों। ठीक है, तो रीति शैली के जन्मदाता कहे जाते हैं संस्कृत काव्यों में कवि भारवी, संस्कृत काव्यों में ध्यान रखें। ठीक है, संस्कृत काव्य की बात हो रही है दोस्तों। इस ग्रंथ के प्रारंभ में श्री शब्द, ध्यान दें, श्री शब्द तथा प्रत्येक सर्ग के अंत में लक्ष्मी शब्द का प्रयोग उसकी प्रमुख विशेषता है। ठीक है, ध्यान दें दोस्तों, इस ग्रंथ के प्रारंभ में श्री शब्द तथा प्रत्येक सर्ग के अंत में लक्ष्मी शब्द का प्रयोग उसकी प्रमुख विशेषता है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, गौर करेंगे दोस्तों, इनमें से कौन सी रचना कवि भारवी की है? तो ऑप्शन डी किरातार्जुनीयम, किरातार्जुनीयम कवि भारवी की रचना है। ऑप्शन डी सही उत्तर। अगला प्रश्न है, ध्यान देना दोस्तों, भारवी द्वारा, कवि भारवी द्वारा रचित किरातार्जुनीयम का प्रधान रस क्या है? तो ऑप्शन ए वीर रस, वीर रस कवि भारवी द्वारा रचित किरातार्जुनीयम का प्रधान रस है। ऑप्शन ए सही उत्तर। ठीक है, देखें व्याख्या, कवि भारवी प्रणीत किरातार्जुनीयम का प्रधान रस वीर रस है। ठीक है, कवि भारवी प्रणीत किरातार्जुनीयम का प्रधान रस वीर रस है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ध्यान देंगे दोस्तों, किस कवि की वाणी नारिकेल फल के समान है? तो ऑप्शन डी कवि भारवी। कवि भारवी की वाणी नारिकेल फल के समान है। किसके समान? नारिकेल फल के समान। ऑप्शन डी सही उत्तर। देखें प्रश्न की व्याख्या, गौर करना। प्रसिद्ध टीकाकार, प्रसिद्ध टीकाकार मल्लीनाथ ने, किसने? मल्लीनाथ ने कवि भारवी की रचना की उपमा नारियल के फल से की है। किससे की है? नारियल के फल से की है। किसने? प्रसिद्ध टीकाकार मल्लीनाथ ने भारवी की रचना की उपमा। ठीक है, जो ऊपर से कठोर, कैसी? ऊपर से कठोर किंतु अंदर से कोमल, ऊपर से कठोर किंतु अंदर से कोमल और सरस होता है। ठीक है, ऊपर से कठोर किंतु अंदर से कोमल और सरस होता है। इस आधार पर, इस आधार पर कहा जा सकता है कि महाकवि भारवी की वाणी, महाकवि भारवी की वाणी नारिकेल फल के समान है। किसके समान है? नारिकेल फल के समान है। ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों, बहुत ही अच्छी व्याख्या है, ध्यान रखें। तो दोस्तों हमारा आज का ये वीडियो यही समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।